दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आजकल आप लगातार देख रहे होंगे विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मियां बहुत जोरों पर हैं। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों के कैंडिडेट कौन होंगे, दोनों प्रत्याशियां किन चेहरों पर अपना दाव लगाएंगी, नब्बे विधानसभाओं में ऐसे कौन से सूरमा होंगे जिन पर भाजपा और कांग्रेस अपने महारथियों को मैदान में भेजेगी। इस सब को लेकर के आज हर जगह, चाहे वो राजनीतिक लोग हैं या नहीं, चाहे वो नौकरी पेशा लोग हों, छात्र हों, कर्मचारी हों, किसान हों, मजदूर हों, दुकानदार हों, मतलब आप कहीं चले जाएं, इवन महिलाओं में, गृहिणियों में, सब जगह एक चर्चा है कि उनके क्षेत्र का नुमाइंदा कौन होगा, कौन से नेता को टिकट मिल रहा है, किसका टिकट कट रहा है, क्या होने जा रहा है, हर व्यक्ति की जिज्ञासा है। आज भारतीय जनता पार्टी की एक बैठक होनी थी पीएसी की, जिसके अंदर की कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्ट किए जाने थे, लेकिन वो बैठक टल गई कल के लिए। वो बैठक भारतीय जनता पार्टी की कल होगी। कांग्रेस की भी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठकें लगातार चल रही हैं और अब कांग्रेस की भी सीईसी की बैठक संभवतः कल यानी कि उनतीस तारीख को हो सकती है। और संभावनाएं हैं कि भारतीय जनता पार्टी एक सूची लगभग जिसमें 40 से 50 के बीच में नाम हो सकते हैं, उस पहली सूची को जारी कर दे। उस सूची में कौन से नाम आ सकते हैं, हमने भी उस पर काफ़ी हद तक काम किया और भारतीय जनता पार्टी के जो हमारे सोर्स हैं, जो सूत्र हैं, उनसे जो जानकारियां मिली उनके हिसाब से हम आपको आज एक लिस्ट जारी कर रहे हैं, बता रहे हैं जो संभावित प्रत्याशी हो सकते हैं भारतीय जनता पार्टी के। हालांकि ये लिस्ट तय लिस्ट नहीं है, ये भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हो जाएंगे ये तय नहीं है, लेकिन संभावना है कि 99% इन्हीं लोगों में से किसी को भाजपा का टिकट मिलेगा, यानी कि ये कैंडिडेट होंगे। तो किन चेहरों पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव मैदान में उतर सकती है वो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं, आपके साथ साझा कर रहे हैं। तो सबसे पहले बता दूं कि मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, हालांकि इनके बारे में चर्चा है कि इनको भारतीय जनता पार्टी दो विधानसभा सीटों में उतार सकती है, लेकिन हम आपको बता दें कि BJP का जो गंभीर मंथन हुआ है उसके अंदर ये बात निकल करके आई है कि नायब सिंह सैनी को दो नहीं एक ही सीट पर मैदान में उतारा जाए, जो अभी तक बात चली है। और संभवतः जो लिस्ट आनी है भारतीय जनता पार्टी की, जो कल या परसों यानी कि बुधवार, बृहस्पतिवार या शुक्रवार के दौरान में आ सकती है, और उसके अंदर जो नायब सिंह सैनी के लिए सीट तय की गई है, नायब सिंह सैनी को लाडवा से चुनाव मैदान में उतारा जा सकता है। नायब सिंह सैनी लाडवा से कैंडिडेट हो सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं पंडित मोहनलाल बड़ौली, उनको राई विधानसभा से, जहां से विधायक अब भी हैं राई के, उनको राई से ही विधानसभा में दोबारा उतारा जा सकता है।
आगे बात करें तो मिलेनियम सिटी गुरुग्राम से चौंकाने वाला नाम सामने आ सकता है, स्वामी धर्मदेव यहाँ पर कैंडिडेट हो सकते हैं। सोहना के जो विधायक हैं संजय सिंह, उनका टिकट कट सकता है और संजय सिंह के स्थान पर सोहना से अशोक जौनपुरिया, सुखबीर जौनपुरिया जो सोहना से पहले विधायक भी रहे और आजकल राजस्थान के सांसद हैं, सुखबीर जौनपुरिया के बेटे अशोक जौनपुरिया को टिकट मिल सकता है। पटौदी से पटौदी से सत्यप्रकाश जरावता जो आजकल विधायक है, उनका टिकट कट सकता है और सत्यप्रकाश जरावता के स्थान पर पटौदी से विमल चौधरी कैंडिडेट हो सकती हैं। विमल चौधरी जो 2014 में विधायक थी, 2014 की विधायक विमल चौधरी पर एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी दाव खेलने जा रही है। पलवल विधानसभा सीट, पलवल विधानसभा सीट पर अभी दो नाम है और उसमें असमंजस है। पलवल विधानसभा से दीपक मंगला और राजीव कत्याल, इनमें से कोई नाम आपके सामने आ सकता है। अगर अगली सीट की बात करें तो गन्नौर, गन्नौर से देवेंद्र कादियान को भाजपा अपना कैंडिडेट बनाने जा रही है। अगली विधानसभा सीट तोशाम, तोशाम से श्रुति चौधरी को टिकट मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी की कैंडिडेट के तौर पर। राज्यसभा सदस्य किरण चौधरी की बेटी श्रुति चौधरी। अगली विधानसभा सीट अंबाला सिटी, अंबाला सिटी से असीम गोयल का टिकट काट करके और उनकी सीट बदली जा रही है। अंबाला सिटी से जिनको भारतीय जनता पार्टी उतार सकती हैं वो हैं राज्यसभा के सदस्य कार्तिकेय शर्मा के पिता, भारत सरकार के पूर्व मंत्री, हरियाणा के पूर्व मंत्री विनोद शर्मा। विनोद शर्मा को मैदान में उतारा जा सकता है। हालांकि दूसरा नाम विनोद शर्मा की धर्मपत्नी जो मेयर है अंबाला की, उनका भी है। अगली विधानसभा सीट है इसराना। पानीपत की इसराना विधानसभा सीट से जहां पर पहले विधायक बनते रहे हैं कभी कृष्णलाल पंवार, वहां पर अब अशोक तंवर को चुनाव मैदान में उतारा जा सकता है। अशोक तंवर जो सिरसा से लोकसभा का चुनाव हार गए थे, वो इसराना से कैंडिडेट हो सकते हैं। अगली बात करूं तो बहादुरगढ़, बहादुरगढ़ से अरविंद शर्मा जो रोहतक से लोकसभा का चुनाव अब की बार हार गए, इससे पहले रोहतक के सांसद थे, अरविंद शर्मा कैंडिडेट हो सकते हैं बहादुरगढ़ के। सोनीपत से भारतीय जनता पार्टी निखिल मदान जो वहां के मेयर हैं, उनको चुनाव मैदान में उतार सकती है। बादशाहपुर से चौंकाने वाला नाम आपके सामने आ सकता है, वो है सुधा यादव। सुधा यादव जो भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्य समिति की सदस्य हैं, उनका चुनाव में उतारा जा सकता है बादशाहपुर से। अगली विधानसभा सीट है गोहाना। गोहाना से योगेश्वर दत्त पहलवान एक बार फिर चुनाव मैदान में हो सकते हैं। समालखा, पानीपत की समालखा विधानसभा सीट से पूर्व मंत्री करतार सिंह भड़ाना के बेटे, फरीदाबाद के नेता मनमोहन भड़ाना, मन्नू भड़ाना को चुनाव मैदान में उतारा जा सकता है। पंचकुला, पंचकुला से विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता का टिकट कट रहा है और पंचकुला में ज्ञानचंद गुप्ता के स्थान पर असीम गोयल परिवहन मंत्री, अंबाला सिटी के विधायक, उनको उतारा जा सकता है। असीम गोयल पंचकुला से कैंडिडेट हो सकते हैं।
हिसार से कुरुक्षेत्र के सांसद नवीन जिंदल की माताजी पूर्व मंत्री सावित्री जिंदल को टिकट मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी का। यहाँ पर कमल गुप्ता का टिकट कट रहा है। नारनौंद नारनौंद से कैप्टन अभिमन्यु को एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी चुनाव मैदान में उतारने जा रही है। जींद से डॉक्टर कृष्ण मिड्डा एक बार फिर कैंडिडेट होंगे भारतीय जनता पार्टी के। जुलाना से सुरेंद्र लाठर जो अभी हाल ही में शामिल हुए थे, उनको भारतीय जनता पार्टी अपना कैंडिडेट बनाने जा रही है। कोसली, अहीरवाल की सीट कोसली से आरती राव को टिकट मिल रहा है। रादौर से श्याम सिंह राणा एक बार फिर से भाजपा के कैंडिडेट होंगे। श्याम सिंह राणा संसदीय सचिव हुआ करते थे 2014 वाली सरकार में, उनका टिकट कटा था 2019 के चुनाव में। श्याम सिंह राणा भारतीय जनता पार्टी छोड़ करके चले गए थे इनेलो में। नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में वापस आए और अब उनको एक बार फिर से टिकट मिलने जा रहा है रादौर से। शाहबाद से कृष्ण बेदी एक बार फिर मैदान में होंगे। मुख्यमंत्री के जो सचिव थे और पूर्व मंत्री हरियाणा सरकार के शाहबाद कृष्ण बेदी। नांगल चौधरी से अभय सिंह यादव हरियाणा सरकार के राज्य मंत्री, उनको एक बार फिर टिकट मिलने जा रहा है। अटेली से संतोष यादव चुनाव मैदान में उतरेंगी। अटेली से संतोष यादव को टिकट मिल सकता है। बल्लभगढ़ से हरियाणा के जो मंत्री हैं, उद्योग मंत्री मूलचंद शर्मा का टिकट कंफर्म है, तीसरी बार टिकट उनको मिलने जा रहा है। नारनौल से ओम प्रकाश यादव पर एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी भरोसा जताने जा रही है। फरीदाबाद से विपुल गोयल को फिर टिकट मिलने जा रहा है। विपुल गोयल का टिकट कट गया था 2019 में। 2014 से 19 की मनोहर पार्ट वन की सरकार में उद्योग मंत्री थे। कृष्णपाल गुर्जर से विवाद था, 2019 का चुनाव में टिकट कटा, एक बार फिर उनको भारतीय जनता पार्टी फरीदाबाद 89 से कैंडिडेट बनाने जा रही है। अगर अगला नाम कहूं तो फिर पानीपत सिटी, पानीपत से प्रमोद विज को, जो आजकल भी विधायक है, उनको फिर से भारतीय जनता पार्टी अपना कैंडिडेट बना सकती है। तिगांव से राजेश नागर को फिर टिकट मिल सकता है। रतिया से सुनीता दुग्गल कैंडिडेट हो सकती हैं, पूर्व सांसद, सिरसा की पूर्व सांसद सुनीता दुग्गल। एनआईटी से कृष्णपाल गुर्जर के बेटे, केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर के बेटे देवेंद्र चौधरी को टिकट मिल सकता है। हथीन से केहर सिंह रावत को भारतीय जनता पार्टी अपना कैंडिडेट बना सकती है। केहर सिंह रावत 2014 वाली सरकार में इंडियन नेशनल लोकदल के विधायक थे। इनेलो छोड़ करके वो भाजपा में आए थे। 2019 में टिकट मिला नहीं, परवीन डागर को टिकट मिला था। परवीन डागर का टिकट कट सकता है और हथीन में केहर सिंह रावत कैंडिडेट हो सकते हैं। अगर अगला नाम आपको बता दूं तो फिर पृथला, पृथला विधानसभा से टेकचंद शर्मा को टिकट मिल सकता है। टेकचंद शर्मा 2014 में बहुजन समाज पार्टी की टिकट पर विधायक बने थे। बसपा से विधायक बन के बन करके उन्होंने समर्थन दिया था भारतीय जनता पार्टी को। 2019 के चुनाव से पहले भाजपा में शामिल हो गए थे, टिकट मिला नहीं था, भाजपा में रहे। अब 2024 के चुनाव में पृथला में टेकचंद शर्मा को टिकट मिल सकता है। आदमपुर में भव्य बिश्नोई का टिकट फिर से कंफर्म है।
महम में शमशेर खरखड़ा के स्थान पर उनकी धर्मपत्नी राधा रानी खरखड़ा को टिकट मिल सकता है। नलवा से, नलवा एक बार फिर टिकट तय है रणवीर गंगवा का। चरखी दादरी में मोहित चौधरी कैंडिडेट हो सकते हैं। भिवानी महेंद्रगढ़ के सांसद चौधरी धर्मवीर के बेटे मोहित चौधरी को टिकट मिल सकता है। इंद्री में रामकुमार कश्यप पर एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी भरोसा जताने जा रही है, आजकल भी विधायक हैं। करनाल करनाल के पूर्व सांसद संजय भाटिया, अब उनको विधायक का टिकट मिल सकता है करनाल से। पानीपत ग्रामीण से रा, राज्य मंत्री हरियाणा सरकार जो पंचायत मंत्री हैं महिपाल ढांडा का टिकट फिर तय है। लोहारू से भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में भी जेपी दलाल जो वित्त मंत्री हैं हरियाणा सरकार के आजकल उनको टिकट देने जा रही है। बरवाला जोगीराम सिहाग जेजेपी छोड़कर के आए लेकिन टिकट कंफर्म नहीं हो रहा। वेद नारंग इंडियन नेशनल लोकदल के विधायक थे, वेद नारंग को टिकट दे सकती है भारतीय जनता पार्टी बरवाला से। उकलाना में अनूप धानक का टिकट कंफर्म हो रहा है। अनूप धानक ओम प्रकाश चौटाला की पार्टी में पहले इनेलो से विधायक थे 2014 में, पार्टी टूटी तो फिर वापसी चले गए थे वो जेजेपी में। 2019 में जेजेपी के विधायक थे, राज्य मंत्री थे हरियाणा सरकार के अंदर। उकलाना से अनूप धानक का टिकट कंफर्म हो रहा है। और अंबाला कैंट में अनिल विज गब्बर, अनिल विज पर पार्टी फिर भरोसा जताने जा रही है। अगर अनिल विज फिर से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं तो वो सातवीं बार चुनाव उनका नवा होगा, सातवीं बार विधायक बनने के दौड़ में फिर से होंगे। तो ये 45 नामों की सूची हमने आपसे शेयर की है, बाकी 45 नामों की सूची वो भी आपको जल्दी बताएंगे। आप हमारे इन नामों से कितने सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।